नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Himachal today news पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरोना कर्फ्यू के बारे में और बसों के ऊपर जो बड़ी खबर सामने आ रही है उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की अपडेट जो है आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हिमाचल में कुछ रियायतों के साथ चौदह जून तक बढ़ सकता है कोरोना कर्फ्यू। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में पाँच जून को होने वाली मंत्रिमंडल की बैठक में कुछ रियायतें देने के साथ जो है कोरोना कर्फ्यू को जो है सात जून प्रातः छः बजे से चौदह जून तक बढ़ाया जा सकता है। इसके तहत कोरोना कर्फ्यू की अवधि में जो है ढील दी जा सकती है। साथ ही सरकारी कार्यालयों को जो है तीस की बजाय पचास फीसदी स्टाफ के साथ सप्ताह में पाँच दिन खोला जा सकता है। सूत्रों के अनुसार दुकानों को खोलने की अवधि को भी बढ़ाया जा सकता है। मौजूदा समय में व्यापार मंडल के पदाधिकारी भी दुकानों को खोले जाने के लिए निर्धारित किए गए समय से पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हैं। इसी तरह प्रदेश में जो है सार्वजनिक परिवहन सेवा को भी पचास फीसदी तक खोला खोलने पर जब भी कोई बड़ी खबर आती है तो आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर बता दी जाएगी।
बसों को जा सकता है।
इसके लिए आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए जिससे आपको हर वीडियो नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।